स्क्रीन पे एक मैप देख रहे हैं आप, और इस मैप में जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका, चार देश, अगर इसे ग्लोब में देखेंगे तो चार कोने हैं और ये चार कोनों को मिलाकर बनाया गया क्वाड। क्वाड को लेकर बहुत सारे प्लान थे, पर अचानक से अमेरिका की वजह से यहाँ पर ग्रहण लगा। अमेरिका और भारत के बीच में थोड़ी सी तलखी आई और ये तलखी पूरे क्वाड के प्लान को ठंडे बस्ते में डाल गई। पर अब अचानक से अमेरिका की संसद में चाइना को लेकर बड़ा हड़कंप मचा है और न सिर्फ क्वाड बल्कि तिब्बत को लेकर भी अमेरिका सामने आ गया है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। क्या है स्ट्राइकर ग्रुप जिससे खास तौर पर जनरल मनोज पांडे मिले, तो वहीं अचानक से बहुत भारी मतों के साथ अमेरिकी पार्लियामेंट में कौन सा बिल पास हुआ है जो चाइना को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। हमने आपको बताया था कि जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे, उन्होंने क्वाड की रचना की थी। हालांकि एक वक्त ऐसा आया जब अमेरिका को लगा कि नहीं, अभी हमें क्वाड की जरूरत नहीं है, अभी हम अगर क्वाड को लेकर बात करेंगे तो चाइना को तकलीफ होगी और चाइना हमारे संबंधों को बिगाड़ सकता है। ये मैं नहीं कह रही हूँ, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। एक बड़ा खुलासा किया गया था। कहा गया कि उस समय अमेरिका ने भारतीय पीएम के ऊपर दबाव बनाया और कहा जब जापान से मिलोगे ना तो उसको कहना शिंजो आबे को कि क्वाड वाले मामले पर उतना दिमाग ना लगाए। पर आज क्वाड एक बहुत ही ज़्यादा जरूरी संस्था बन गई है। अभी हाल फिलहाल में बाइडेन आने वाले थे भारत, लेकिन 26 जनवरी के बाद क्वाड की बैठक भी होनी थी। बाइडेन नहीं आए, न तो 26 जनवरी के चीफ गेस्ट के रूप में आए और न ही क्वाड की मीटिंग हुई। जब ये सब कुछ हुआ तो ग्लोबल टाइम्स ने एक आर्टिकल छापा। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं आप, और ये कब छापा है तो ये जनवरी महीने में ही छापा। स्क्रीन पर ये आर्टिकल देख सकते हैं। इन्होंने कहा कि जिस तरीके से अमेरिका का इसमें व्यवहार है उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि क्वाड जा कहाँ रहा है। अब आपको बता दें, जरा सा इनके कार्टून को देखिए। इनके कार्टून में ना बड़ा संदेश रहता है और ये संदेश क्या है तो इन्होंने दिखाया है कि क्वाड वाला एक जहाज था जिसमें चार लोग चढ़ गए थे और ये अब धीरे-धीरे क्वाड डूब रहा है, रसातल में जा रहा है, ये क्वाड का जहाज डूब रहा है। तो दरअसल उनके कहने का अर्थ था कि अब क्वाड का अस्तित्व ही खत्म हो रहा है। ग्लोबल टाइम्स ने यहाँ लिखा कि नया साल शुरू हो चुका है, लेकिन क्वाड को लेकर अनिश्चितता बनी हुई है और जिस तरीके से अमेरिका ने इसमें दिखाया है अपना व्यवहार, ये देखकर ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर पार्टनरशिप खत्म हो रही है। क्यों खत्म हो रही है? क्योंकि इनके अपने घरेलू मुद्दे ही काफी हैं। आपको बता दें, यहाँ पर इन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि ऑस्ट्रेलियन मीडिया आउटलेट ने इस बात की खबर दी और कहा कि Indian prime minister Narendra Modi host करने वाले हैं क्वाड समिट को जनवरी 27 को, एक दिन बाद भारत के रिपब्लिक डे के। लेकिन ये सारे प्लान खत्म हो गए क्योंकि जो बाइडेन ने आने से मना ही कर दिया। अब ये सारी डिटेल ये जो कह रहे हैं, हालांकि इसमें कुछ गलत नहीं है, जो बातें दिख रही हैं उसी बात को ग्लोबल टाइम्स ने लिखा, क्योंकि अमेरिका की तरफ से क्वाड को लेकर कभी भी एक आक्रामक व्यवहार देखने को नहीं मिला है कि हाँ भाई हमें क्वाड को अच्छे से आगे लेकर चलना है। पर इस बार अमेरिका की संसद में ना एकदम से अलग चीज हुई है। और अमेरिका की संसद में इस बार अलग चीज क्यों हुई है तो आपको बता दें, चाइना से काफी कोशिश करा अमेरिका ने रिश्तों को ठीक करने का। हाल फिलहाल में मिलिट्री मीटिंग भी हुई, लेकिन चाइना का आक्रामक व्यवहार मिलिट्री मीटिंग पर भी भारी पड़ गया। तो यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है कि अब अमेरिका एक्शन वाले मोड में आया है। आपको बता दें, हमने आपको कल बताया था कि जनरल मनोज पांडे अमेरिका में मौजूद हैं और अभी उनका चौथा दिन है, लास्ट दिन है दौरे का। और इस दौरे के बीच में ना ये बेहद खास जगह पहुंचे और ये खास जगह था इनका स्ट्राइकर यूनिट, यानी कि अमेरिका की सबसे अच्छी यूनिट जिसे माना जाता है। दरअसल स्ट्राइकर यूनिट होता क्या है तो इसमें कुछ इस तरीके के व्हीकल्स होते हैं और ये जो वाहन होता है, इस वाहन में अलग-अलग तरह के हथियार लगे होते हैं। इन सारे चीज़ों को इन्होंने बहुत अच्छे से समझा और भारत खुद भी एक स्ट्राइकर यूनिट को लाना चाहता है। ये देखने को मिला कि अमेरिका के तरफ से इन्हें रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा ही मिला और ये दिखला रहा है कि अमेरिका भी चाह रहा है भारत के साथ जुगलबंदी करके आगे बढ़ना। ये सारी जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये उस स्ट्राइकर ग्रुप के ही हैं जिसमें अलग-अलग तरह के हथियार, एक वाहनों का सिलसिला ही होता है। तो अमेरिकी सेना ने यहाँ भारतीय आर्मी चीफ को काफ़ी सारी चीज़ें दिखलाई भी, पर असली खबर अभी भी आनी बाकी थी। और आपको बता दें, अमेरिका ने दो दो तांडव कर दिया है बहुत बड़ा वाला चाइना के ऊपर। एक तो भारत के साथ संबंधों को फिर से सुधारते हुए यहाँ पर अमेरिकी पार्लियामेंट ने एक बड़ी चीज की है और इसमें क्या किया है, अमेरिका के हाउस में वोटिंग हुई और कहा गया कि क्वाड को लेकर क्या करना है, क्या चार देशों के बीच सहयोग बढ़ाकर आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना है। तो यहाँ पर जो वोटिंग पड़े हैं ना वो कमाल के हैं। आपको बता दें यहाँ पर जो वोट पड़ा है तीन सौ उनासी फेवर में पड़ा है कि हाँ भाई क्वाड बनकर आगे बढ़ना चाहिए, आपस में सहयोग होना चाहिए। और उनचालीस वोट हैं वो अगेंस्ट पड़े हैं और अगेंस्ट डालने वाले में एक नाम आपको मिलेगा इनका, कौन है ये? इल्हान उमर, जानी मानी भारत की विरोधी। अब इसमें क्या हुआ कि एक खास तौर पर अमेरिका के संसद में ग्रुप बनेगा, जो ग्रुप सारी पॉलिसीज को ध्यान देगा, चारों देशों के बीच संबंधों को और मजबूत बनाए जाएंगे और विस्तार किया जाएगा। खैर अभी ये तो एक तांडव था जो ग्लोबल टाइम्स को भी जवाब मिल गया और चाइना को भी, पर चाइना के लिए अभी मुसीबत बाकी थी। और यहाँ पर चाइना के लिए अमेरिकी संसद में पास किया गया China Tibet dispute bill. Screen पर आप देख सकते हैं फर्स्ट पोस्ट की इस रिपोर्ट को। अब यहाँ पर इस बिल का क्या मतलब था तो आपको बता दें, पहली बात ये कि जब तिब्बत पर चाइना ने हमला कर दिया था तब अमेरिका उस पर एक्शन लेने वाला था, लेकिन फिर अमेरिका किन्हीं वजहों से एक्शन नहीं ले पाया। तिब्बत के लोग कहते हैं कि हम हमेशा से आज़ाद हैं और चाइना कहता है कि नहीं, हमारे ग्रेट चीन का हिस्सा है, और उसने तिब्बत पर कब्जा कर लिया। उन्नीस सौ इक्यावन में तिब्बत सरकार को मजबूर करके समझौता भी साइन करवा लिया। लेकिन विद्रोह हुआ उन्नीस सौ उनसठ में। इस विद्रोह में बहुत सारे तिब्बती मारे गए। तिब्बत के सर्वोच्च धार्मिक नेता दलाई लामा समेत करीब अस्सी हजार से ज्यादा लोग इधर-उधर जाकर निर्वासित होकर जीवन जीने लगे। अब इस विधेयक में चीन तिब्बत विवाद को सुलझाने की अपील की गई है और इसे भी फुल समर्थन के साथ पास कर दिया गया है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।